हेलो एवरीवन, आज हम बनाते हैं पालक पनीर और I am sure आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। इजी होने के साथ ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी है। तो स्टार्ट करते हैं पालक पनीर बनाना। तो पालक पनीर बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है 300 ग्राम पालक और इसको मैंने अच्छे से धो लिया है। पालक को आप अच्छे से धो लें क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है। और इसके साथ लिए है मैंने ये प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और ये कुछ साबुत लाल मिर्चें। अब यहाँ लिए है मैंने एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैं इसमें थोड़ा सा घी डाल दूँगी, लगभग एक से डेढ़ चम्मच। और घी को हम मेल्ट होने देते हैं। घी को मेल्ट होने के बाद मैंने इसमें डाला है जीरा। जीरे को एक से एक मिनट के लिए तड़कने दे थोड़ा सा इसमें। और जीरा तड़कने के बाद इसमें मैंने डाल दी है अदरक और ये लहसुन के चार पांच कलियाँ। इनको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे घी में। और इसके साथ मैंने डाल दिए हैं ये प्याज, रफली चॉप किए हुए हैं मैंने ये। और प्याज को आप एक मिनट तक चला लें। ये देखिए हल्का सा ही इसको कलर चेंज करना है आपने। अब इसमें मैंने डाल दी है ये हरी मिर्ची, लाल मिर्ची और ये मैंने डाला है इसके अंदर टमाटर। और इनको भी आप एक मिनट तक चलाएं। अब इसके अंदर डाल दूंगी कुछ मसाले, जैसे कि ये सूखा धनिया, थोड़ी सी लाल मिर्ची। लाल मिर्ची मैंने थोड़ी सी डाली है क्योंकि हरी मिर्ची और साबुत लाल मिर्ची भी डाली है। अब इसमें मैंने डाल दिया है नमक और इनको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और इसके साथ मैंने डाल दी है ये कटी हुई हमारी पालक। पालक को भी रफली चॉप कर लिया है। आप चाहे तो साबुत भी डाल सकते हैं पालक, जैसा मर्जी आप कट कर लें इसे। हमने इसको थोड़ा सा गलाना ही है, यानी कि सॉफ्ट करना है थोड़ा सा। तो इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद आप क्या करेंगे कि इसका ढक्कन लगा देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे सात से आठ मिनट तक इसी तरह से पकने के लिए रख देंगे और इसमें ये पालक सॉफ्ट हो जाएगी। अब हमने एक पैन लिया है। पैन में मैं लगभग आधा कड़छी घी डाल दूंगी और घी को हम मेल्ट होने देते हैं। ये देखिए इतना घी काफ़ी है। हमने जो पनीर कट करके रखा है पालक में डालने के लिए उसे हम शैलो फ्राई कर लेंगे। इस तरह से हल्का एक से दो मिनट तक आपको इसको फ्राई करना है, बस ज़्यादा नहीं इसको फ्राई करना। थोड़ा सा हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए और इसका कच्चापन निकल जाए, बस इतना ही आपको फ्राई करना है।
ये देखिए, पनीर हमारा थोड़ा सा फ्राई हो चुका है और अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। ज़्यादा आपको फ्राई नहीं करना। तो इधर हमारी पालक चेक कर लेते हैं। तो सात से आठ मिनट हमें हमें हो चुके हैं इसे ढके हुए। तो ये देखिए, ये पालक थोड़ी सी हमारी गल चुकी है। ये देखिए, इतना हमने बस इसको सॉफ्ट करना है। अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ। पालक को जो हमने सॉफ्ट किया था, अब हम उसे ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे, पेस्ट बना लेंगे इसका अच्छे से। तो ये देखिए, मैंने डाल दिया है जार में। तो ये देख सकते हैं आप, पालक को मैंने अच्छे से पीस लिया है। इसी तरह से आपको इसका पेस्ट बनाना है, यानी कि अच्छे से इसको पीसना है। जिस पैन में हमने पनीर को फ्राई किया था, वही पैन मैंने ले लिया है और इसमें थोड़ा सा घी बच गया था। अब उसी में मैं डाल दूँगी ये लहसुन बारीक कटा हुआ थोड़ा सा। तो इसको हम एक मिनट तक चला लेंगे, थोड़ा कलर चेंज कर लेंगे इसका। तो लहसुन हमारा भुन गया है, थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ कश्मीरी लाल मिर्च। ये तीखी नहीं होती, बस इसका कलर चेंज होता है थोड़ा सा। तो इसके अंदर तड़के में मैं डाल दूँगी। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से। लगभग आधी चम्मच डाली है मैंने ये छोटा चम्मच। और इसके साथ ही मैंने कश्मीरी मिर्च डालने के बाद अब डाल दी है ये प्यूरी बना के रखी थी जो पालक की, उसे अच्छे से मिक्स करें। है ना कितनी इजी रेसिपी और आपको इजी लगने के साथ साथ आपको ये इतनी टेस्टी लगेगी ना, आप एक बार मेरे कहने से ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ही मज़ेदार लगेगी ये रेसिपी और इतनी इजी कि मज़ा ही आ जाएगा आपको। तो इसके बाद मैंने यहाँ डाल दिया मलाई, ऑप्शनल है ये, आप मलाई डालना चाहे तो डाल सकते हैं, अगर आप क्रीम डालना चाहे तो वो भी डाल सकते हैं। और अब आप डाल दें ये पनीर हमारा फ्राई किया हुआ। तो ये देखिए palak paneer तैयार है और इसको अगर आप खाएंगे तो आपके मेहमान पूछेंगे ज़रूर इसकी रेसिपी, तो ट्राई ज़रूर कीजिए, मेहमानों को खिलाइए, खुद भी खाइए। तो इसको सब कुछ डालने के बाद, पनीर को डालने के बाद इसे मैंने पाँच मिनट तक ऐसे ही लो फ्लेम पर पकाया है, ढक्कन लगा दिया था और पाँच मिनट हो चुके हैं। और ये देख सकते हैं आप, हमारा पनीर, palak paneer तैयार हो चुका है। वाह, इसकी खुशबू इतनी अच्छी आ रही है ना, बस मन कर रहा है अभी खा लें फटाफट से। तो ज़रूर ट्राई कीजिए आप ये रेसिपी।
तो रेडी हो चुका है यहाँ हमारा palak paneer. अगर आपको ये palak paneer बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। और अगर आप ये ट्राई करें और अगर आपको पसंद आए तो फीडबैक ज़रूर दीजिए और बताइए आपका कैसा बना palak paneer. तो मिलती हूँ आपको नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।